भारतीय टीम के पूर्व कप्तान अजहरुद्दीन के खिलाफ केस, हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन में भ्रष्टाचार का मामला। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान Mohammed अजहरुद्दीन और हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के कुछ पूर्व पदाधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार का मामला दर्ज किया गया है। इन सभी पर एसोसिएशन के पैसे के दुरुपयोग का आरोप लगाया गया है। ये जानकारी Hyderabad पुलिस की ओर से दी गई है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। पुलिस के अनुसार एसोसिएशन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सुनील कांते बोस की शिकायत के आधार पर यहां उप्पल पुलिस स्टेशन में एचसीए के पूर्व अध्यक्ष अजहरुद्दीन और अन्य पूर्व पदाधिकारियों के खिलाफ आईपीसी की संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है और जांच शुरू कर दी गई है। झूठ से प्रेरित है आरोप। सोशल मीडिया एक्स पर किए गए पोस्ट में अजहरुद्दीन ने कहा कि मैंने मीडिया रिपोर्ट देखी है, जिनमें बताया गया है कि सीईओ एचसीए की शिकायतों पर मेरे खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। उन्होंने कहा कि ये सभी झूठे और प्रेरित आरोप हैं। मैं किसी भी तरह से आरोपों से जुड़ा नहीं हूं। मैं उचित समय पर जवाब दूंगा। पूर्व कप्तान ने कहा है कि ये मेरी प्रतिष्ठा को बर्बाद करने के लिए मेरे प्रतिद्वंदियों द्वारा किया गया एक स्टंट है। हम मजबूत रहेंगे और कड़ी लड़ाई लड़ेंगे। ऑडिट में पाई गई गड़बड़ी। वहीं शिकायत में एचसीए सीईओ ने कहा कि तेलंगाना उच्च न्यायालय के समक्ष विभिन्न पक्षों द्वारा प्रस्तुत पूर्व रिपोर्टों के मद्देनजर धन के दुरुपयोग का आरोप लगाते हुए एक चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म को इस साल अगस्त में एक अवधि के लिए एसोसिएशन का फॉरेंसिक ऑडिट करने के लिए नियुक्त किया गया था। फर्म ने 1 मार्च 2020 से 28 फरवरी 2023 की अवधि के लिए एसोसिएशन का एक फॉरेंसिक ऑडिट अंतरिम रिपोर्ट प्रस्तुत किया। ऑडिट में वित्तीय नुकसान की पहचान की गई, जिसमें फंड का डायवर्जन, एचसीए से संबंधित संपत्तियों का दुरुपयोग शामिल है। कैश गिफ्ट लेने के मामले में महुआ को झटका, नहीं किया गया वास्तविक लेन देन। शिकायतकर्ता के अनुसार फॉरेंसिक ऑडिट अंतरिम रिपोर्ट के आधार पर यह स्पष्ट है कि एचसीए की ओर से तीसरे पक्ष के विक्रेताओं के साथ किए गए कुछ लेन देन वास्तविक नहीं पाए गए। वहीं शिकायतकर्ता ने आगे कहा कि सीए फर्म ने यहां राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में अग्निशमन उपकरणों की स्थापना के संबंध में टिप्पणियां की, जिसमें पूर्व पदाधिकारियों की मिली भगत से एक तीसरे पक्ष के विक्रेता की कार्यप्रणाली भी शामिल थी। जल्दबाजी में जारी किया आदेश। शिकायतकर्ता के अनुसार 3 मार्च 2021 को आयोजित नौवीं शीर्ष परिषद की बैठक में एसोसिएशन के तत्कालीन अध्यक्ष Mohammed अजहरुद्दीन ने अग्निशमन उपकरणों के संबंध में चर्चा करने की मांग की थी। हालांकि बाद में बिना कोई कारण बताए निविदा जारी कर दी गई। किसी भी बोली लगाने वाले को आवंटित नहीं किया गया। इसके बाद एचसीए ने उसी काम के लिए दूसरी निविदा जारी की थी। ऑडिट रिपोर्ट के आधार पर यह आरोप लगाया गया कि तत्कालीन अध्यक्ष Mohammed अजहरुद्दीन ने वस्तुतः बैठक में भाग लिया और कार्य आदेश जारी करने में जल्दबाजी की।